नमस्कार दोस्तों, 8 PM में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, भारत की राजनीति निरंतर बदल रही है। अब चुनाव पहले जैसे नहीं रहे हैं। चुनाव से पहले सर्वे से लेकर मुद्दों तक का सारा काम प्रोफेशनल लोगों की टीम संभालती है और वर्तमान राजनीति के ये Chanakya अब भारतीय राजनीति की दशा और दिशा दोनों को बदल रहे हैं। 2014 में narenderModi को PrashantKishor के रूप में ऐसा ही एक Chanakya मिला था, जो आजकल ममता बनर्जी को दोबारा सत्ता में लाकर अपना करिश्मा दिखा चुके हैं। Punjab में Aam Aadmi Party की फतेह का श्रेय जिस आधुनिक Chanakya को दिया जा रहा है, उनका नाम है sandeep pathak। Sandeep pathak को Punjab से Aam Aadmi Party ने राज्यसभा के लिए उम्मीदवार बनाया है और आज हम बात करेंगे Aam Aadmi Party के इस नए Chanakya की खूबियों पर। Aam Aadmi Party ने राज्यसभा उम्मीदवारों के नाम आज फाइनल किए हैं और इनमें क्रिकेटर HarbhajanSingh, Punjab के आप सह प्रभारी RaghavChadha के साथ साथ आईआईटी दिल्ली के प्रोफेसर sandeep pathak का नाम भी शामिल है। लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के चांसलर AshokMittal और व्यवसायी SanjeevAroda को भी Aam Aadmi Party ने अपना प्रत्याशी बनाया है राज्यसभा के लिए Punjab से। प्रोफेसर sandeep pathak की कहानी बहुत बड़ी दिलचस्प है दोस्तों। लंदन से लौटे प्रोफेसर पाठक अब तक पर्दे के पीछे से राजनीति कर रहे थे। यहां तक कहा जाता है कि Punjab और दिल्ली में Aam Aadmi Party को बूथ लेवल पर मजबूत करने में इन्हीं प्रोफेसर sandeep pathak का अहम रोल रहा है। प्रोफेसर sandeep pathak मूल रूप से छत्तीसगढ़ के मुंगेली जिले के लोरमी गांव के रहने वाले हैं और यहीं पर 4 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को उनका जन्म हुआ। संदीप के 3 भाई बहन हैं। बहन का नाम प्रतिभा पाठक है, जबकि छोटे भाई का नाम प्रदीप पाठक है। संदीप ने जो अपनी आरंभिक शिक्षा है वो बिलासपुर से की थी। यहाँ से एमएससी करने के बाद वो ब्रिटेन की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में चले गए और यहाँ पर उन्होंने पीएचडी की। इसके बाद अलग-अलग रिसर्च प्रोजेक्ट्स के साथ वो जुड़ गए। 2016 में आईआईटी दिल्ली में उनके असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में नियुक्ति हुई। प्रोफेसर संदीप ने अब तक 43 रिसर्च पेपर प्रकाशित किए हैं। 2011 से लेकर 2021 तक उन्होंने 490 शोध कार्यों में सहायक लेखक के रूप में काम किया है। 2015 में सबसे ज्यादा 10 शोध प्रकाशित उनके हुए हैं, जबकि 2021 में प्रोफेसर पाठक ने 4 शोध पत्र प्रकाशित करवाए हैं। तो इतने पढ़े लिखे हैं Aam Aadmi Party के नए Chanakya. राजनीतिक जानकारों की माने तो प्रोफेसर पाठक 2016 से ही Aam Aadmi Party के मुखिया ArvindKejriwal के संपर्क में थे। 2020 दिल्ली विधानसभा चुनाव में उन्होंने आपको मजबूत बनाने के लिए पर्दे के पीछे काम किया। सर्वे और मुद्दों के मामले में आपको काफी आगे बढ़ाया। इसके बाद केजरीवाल ने प्रोफेसर पाठक को Punjab की जिम्मेदारी दे दी।
प्रोफेसर पाठक पिछले दो साल से Punjab में पर्दे के पीछे Aam Aadmi Party को मजबूत बनाने में जुटे थे। Sandeep Pathak ArvindKejriwal की टीम के बेडरूम बॉय माने जाते हैं। केजरीवाल ने Punjab में जीत के बाद Sandeep Pathak को धन्यवाद कहा था। उन्होंने Sandeep Pathak के राजनीतिक रणनीतिकार और अभियान डिजाइनर के रूप में उनके योगदान को सराहा था। संदीप कई साल से Punjab में आम आदमी आपके लिए रणनीति बनाने में सक्रिय रहे। वह Punjab में Aam Aadmi Party की टीमों के साथ बिना लाइमलाइट में आए चुपचाप अपना काम कर रहे थे। RaghavChadha और HarbhajanSingh को आप जानते हैं, लेकिन दो नए चेहरे और भी हैं जो राजनीति के लिए नए हैं, लेकिन पैसों और नाम में बहुत आगे हैं। Aam Aadmi Party को कोसने वाले तो यहाँ तक कह रहे हैं कि इन दोनों नामों का चयन चुनावी खर्चे निकालने के लिए किया गया है। आलोचना होती रहेगी दोस्तों, लेकिन देश की संसद में बैठने वाले इन दो लोगों पर चर्चा लाजमी है। राज्यसभा चुनाव के लिए Aam Aadmi Party ने एक नाम AshokMittal का तय किया है। AshokMittal Punjab की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के फाउंडर हैं। वे देश के सफल उद्योगपतियों में से एक हैं। उनका परिवार विभाजन के समय पाकिस्तान से हिंदुस्तान आकर बसा। उनके पिता ने जालंधर में मिठाइयों की दुकान से अपने बिजनेस की शुरुआत की थी और उस मिठाइयों की दुकान का नाम था लवली स्वीट्स। इसके बाद ऑटोमोबाइल क्षेत्र में मारुति कार की डीलरशिप में उनको सफलता मिली। 2001 में अपना संस्थान खोला और उसे Punjab टेक्निकल यूनिवर्सिटी से संबंध कराया। एलपीयू को 2005 में यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला और वो Punjab की पहली प्राइवेट यूनिवर्सिटी बन गई थी। एलपीयू आज 35 देशों के 30,000 से ज्यादा छात्रों को शिक्षा दे रही है। अब बात करते हैं SanjeevAroda की। ये SanjeevAroda कौन है? Aam Aadmi Party ने राज्यसभा चुनाव के लिए पांचवें उम्मीदवार के रूप में SanjeevAroda के नाम को घोषणा की है। SanjeevAroda लुधियाना के जाने माने टेक्सटाइल कारोबारी हैं। वह पिछले दो दशक से सामाजिक सेवा भी कर रहे हैं। महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाने के साथ साथ वह Krishna Pran breast cancer charitable trust भी चलाते हैं। Punjab की राज्यसभा की पांच सीटों के लिए 31 मार्च को यह चुनाव होगा और राज्यसभा चुनाव के लिए 21 मार्च यानी कि आज के दिन सोमवार को नामांकन फाइल करने की आखिरी तारीख थी। ये सभी पांच सीटें हाल ही में विधानसभा चुनाव में शानदार जीत दर्ज करने वाली Aam Aadmi Party के हिस्से में जानी लगभग तय हैं। Aam Aadmi Party की तरफ से RaghavChadha, HarbhajanSingh, Sandeep Pathak, AshokMittal और SanjeevAroda को उम्मीदवार बनाया गया है। देश में दोस्तों राजनीति से प्रोफेशनल और अच्छे लोग हमेशा दूरियां बनाकर रखते हैं, लेकिन अब अच्छे लोग राजनीति में आए तो इसमें कोई बुराई नहीं है। Sandeep Pathak भी अगर जमीनी मुद्दों को लेकर अपनी पार्टी को आगे बढ़ाते हैं तो मुझे इसमें कोई बुराई नहीं लगती। एक दौर वो था जब अमेरिका से सैम पित्रोदा को राजीव गांधी देश में लेकर आए थे IT क्षेत्र में क्रांति करने के लिए, और सैम पित्रोदा ने अपने काम से पहचान बनाई और IT क्षेत्र में आज भारत जहां खड़ा है उसमें सैम पित्रोदा का बहुत बड़ा योगदान है। तो चाहे चुनावी रणनीतिकार PrashantKishor हो, चाहे चुनावी रणनीतिकार sandeep pathak हो या कोई और हो, देश की राजनीति में प्रोफेशनल लोगों का आना बहुत जरूरी है और ये लोग आएंगे तो राजनीति में कुछ अच्छा ही होगा। हालांकि धन कुबेर भी राजनीति में राज्यसभा के माध्यम से जाते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। और जो पार्टी उनको भेजती है उस पर ये आरोप लगते हैं कि वो चुनावी खर्चे निकालने के लिए ऐसे लोगों को राज्यसभा में भेजती है और खासकर Aam Aadmi Party पर यह आरोप अभी भी लग रहा है, इसलिए चर्चा में रहेगा। लेकिन ये पांच लोग अब राज्यसभा में होंगे। देश में की संसद को दो सदन होते हैं दोस्तों, इसमें एक राज्यसभा एक लोकसभा। और खास बात यह कि जो राज्यसभा है इसको ऊपरी सदन बोला जाता है, ये सबसे अच्छा सदन माना जाता है। उसके बाद लोकसभा का नंबर आता है। तो ऊपरी सदन में अब ये पांच लोग बैठेंगे। Sandeep Pathak की चर्चाएं निरंतर होती रहेगी और अब इसलिए भी होगी क्योंकि जो Sandeep Pathak हैं इनके लिए नई चुनौती Gujarat चुनाव है। Gujarat के लिए भी वो प्रभारी हैं। तो देखते हैं कि राज्यसभा में जाने के बाद Sandeep Pathak क्या Punjab जैसा कारनामा Gujarat में करके दिखा सकते हैं या फिर ये उनकी साख को उनको धक्का लगने वाला है। इसके बाद और चुनाव होंगे, हरियाणा भी में भी Sandeep Pathak की दखल रहेगी और देखते हैं कि आगे क्या संभावना राजनीति में बनती है। आप भी Sandeep Pathak के बारे में अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं। साथ ही मैं जानना चाहूंगा कि जो दो उद्योगपतियों के नाम आदमी पार्टी ने फाइनल किए हैं, आप उनके बारे में क्या सोचते हैं? क्या वास्तव में वो चुनावी खर्चा निकालने के लिए राज्यसभा भेजे गए हैं या उनकी कुछ योग्यताएं को देखते हुए भेजा गया है? आप अपने विचार जरूर दें दोस्तों। शुक्रिया, नमस्कार।